अब हम रंग लेते हैं या सही रहेगा और इसमें अंडा डालते हैं वाओ वाओ ये कितना सुन्दर लग रहा है और लाइट बन करने का समय है ये भरवान ये बहुत ही अच्छा लग रहा है हाँ ये क्रिस्पोर्ट है ओ ओ ओ ओ मुझे खेद है गल्पी से क्या तुम भी वही सोच रही हूँ जो मैं सोच रहा हूँ एक कलर खितना अच्छा लग रहा है लेकिन रेंबो के सभी रान सौ गुना बहतर है या हुआ ना हाँ यह निश्चित रूप से पाइप स्टाइल लाइफ है खै इस बार यह निश्चित रूप से काम करेगा तुम मेरे हो मेरे प्या वहाँ है जर्वत है किसकी यहां क्या चल रहा है आरे बिटनी यह सब बखवास करना बन करो इस पूल लाइफ है की जाज करो चलो चाय करते हैं यहां तो बढ़ो आगे तो यहां बोतल एकदम सही है इसे मेरे लिए छोड़ दो मैं इस सोडा से जल्दी ने बटलूँगा सोपर ठीक है और इस तरह अंडा हाँ यहां बैम और यह यहां रहा एक मोमबत्ति डालते हैं और उसे जलाते हैं और यह रहा रियल मोमेंट कुछ नहीं हो रहा है है हमारे पास बहुत सारी मोमबत्तियां है और यह यह पकवास है तीन मोमबत्तियां यह निशित रूप से काम करेगा नाए फैक रुखो तू स्टार्स हैपी बर्डे ये क्या गिफ्ट मेरे लिए बहुत बहुत धन्यवाद कितने बड़े हैं बूरिंग ब्रिटनी ब्रिटनी देखो हमें बस इस लाइफ है को किसी दर ट्राई करना है क्या कहती हो ठीक है हमारे पास उसके लिए सब कुछ है चलो जल्दी करो तो यहां अंडे है और यहां हमारे स्पार्कलर है अब हम अंडे को ठीक से लगाएंगे और अब स्पार्क यह तेजी से लक्ष की और बढ़ रहा है आगे क्या होगा ओ यार यह काम किया हां और अन्दा भी खराम नहीं हुआ बहुत अच्छा मुझे यह बहुत पसंद आया स्वादिश्ट तुम खाओगी नए धन्यवाद लाइफ है फाइफ स्टार तो टिक टॉक में नया क्या है वाव यह हुई ना बात वाव हमें बस इसी आजमाना है चलो बिटनी के बाश जाता हो ओ योगा इस तरह कभी कभी यह मुश्किल होता है अरे बिटनी तुम्हां क्या सो गई हो क्या उठो यह नए लाइफ हैट को चेक करने का समय है तुम्हें यह कैसा लग रहा है जल्दी करो मेरे पीछे आओ तो हम फ्रीट से सभी अंडे लेते हैं ओ हो हाँ यह वाला और यहाँ यहाँ रख दिया और यहाँ यह कैचल बेल आऊच एलेक्स तुम चीजों को मुश्किल बनाना पसल करते हो हमें कैचल बेल की जरुवत क्यों है देखो यह कैसे किया जाता है यहाँ चलो ऐसे वाहो यह काम किया चलो देखो मैं करके दिखाती हूँ उप्स यह कितना मज़ेदार है फाइव स्टार एलेक्स मुझे खाना बनाने में डिस्टा मत करो कुमारे पास वाह किया है यह दिलचस्प है है चलो इसे ट्राइक करे यह एक्वेरियम सही रहेगा ठीक है चलो काम करते है हमने सभी अंडे एक साथ रखे यह कुई दबाद बढ़िया अब देनेगर हाँ यह मुश्पिल है गंदा हम पूरे पैकेश को बाहर निकालते है बढ़िया अब थोड़ा इज़्जार करना बागी है लगता है जल्दी त्यार हो जाएगा हो गया बहुत टाइम लग रहा है मुझे नीद आ रही है ओ आखिरकार सुनो मुझे लगता हमें कर लिया है वाव कितना अच्छा वाव वह ऐसे ही बन गया है स्क्वेस मुझे स्क्वेस बहुत पसंद है हम दिन बार इससे खेल सकते हैं यह बहुत मदेदार है फाइब स्टार यह लो और यह आपके लिए मैं कितना ठग गया हूँ क्या यह नहीं हो सकता इतना अच्छा लाइफ है खैर में निंजार कर सकती है बेटनी मुझे आशाय तुम सोई नहीं होगी अरे उठो बहर हमारे पास एक जरूरी काम है ठीक है जिए तुम सोना चाहती हो तो मैं यह कुल लाइफ है खुदी करूँगा क्यावल इसके लिए सही सामान डूलना है यह यह ठीक रहेगा यह वाला मैं इसे ले लेता हूँ यह शोर कैसा है क्या कोई चोरा आग्या है बेटर होगा तुम दूर रहो मुझे कोंपु आता है ओ यह कौन है एलेक्स तुम यह क्या कर रहे हो ठीक है चलो इसे ट्राई करे चलो बस चुपड़ा हो चलो चलते है तो चलो लेगिंग लेते है और उसमें अंडा डालते है हमारे अंडे के लिए एक असली मनुरंज़क पार्क का इंजाम करते है यह कितना मज़ेदार है माफ करू भाई वहाँ क्या है क्या लगता हमने कर लिया अब हम पता लगाएंगे तोड़ा और धैरी बिटनी और अब यहाँ यहाँ है असली मोमेंट हम इसे साफ करते है शेल हटाएंगे और इसे काते लिए यह बेकार है यह भी ठीक वैसा नहीं है जिसकी जरुवत है और यह हाँ यहाँ सब कुछ वैसा है निकला जैसा उसे होना चाहिए फोर स्टार बुरा नहीं है अरे बृट्नी क्या तुम वास्ता में कुछ अच्छा देखना चाहती हो कुछ मज़ेदार सा हाँ इसे पकड़ो अब तुम सब कुछ देखोगी चलो इसमें गुलाबी रंग डालते है और इसमें पीला और इसमें नीला दूसरे रंगों को भी नहीं बुल्ला है तो अब एक खाली सफेद कैन्वास लेते है और बैम हाहा अलेक्स अरे यह वास्तमें बज़िदार है मैं इसे महसूस कर सकती हूँ कि मेरा स्ट्रेस घट रहा है और मोड भी अच्छा हो जाता है बस केवल उस प्रिक्चर को देखो कितना सुन्दर बना है फाइब स्टार हाहा मुझे अपने भाई के लिए अंडे से कुछ स्वादिश बनाना होगा अब हमें इसे अवन में डालना होगा इसे बेखोने देते है और अब हम इसे निकाल सकते है वाव, स्वादिश खुश्बू आ रही है ओ नहीं, मैं पूरी तरह से भूल गई कि अवन में था ओ, मेरे हाथ जल गए बहुत जलन हो रही है लगता है अब सब ठीक हो गया अब हमें ओमलेट को एक प्लेट पर रखना है और इसे एलेक्स को परोज सकते हैं मैं एक अजबत कोखू चलो इसे जल से जल उसके पास ले जाए बेलिसीमो अ, नहीं, हाँच कितने जोर से छोट लगी मेरा पैर, मेरा बेचारा दर्ट से तरपता, पैर मुझे इसे जल जली से फूप मार कर ठीक करना होगा ओ, नैंसी, तुम यहाँ हो कोई काम था क्या, तुमने क्या बनाया है यह अजीव लग रहा है मुझे वादो और गंज से भी कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या, मुझे इसे चक्तर दिखना चाहिए आशा करता हो कि तुम मुझे कोई जान नहीं खिला रही हो यह अच्छा है, यह जली जिसा दिखना दिखना है चलनल से खाता हूँ, बुरा नहीं है मुझे यह पसंद आया, क्या तुम इसे चक्तर चाहती हो हाँ, मुझे चाहिए, इससे फेख चुक्रा आले, अलेक्स, तुमने क्या किया है तुम किती गंदे हो लेकिन यह फ़नी था चलो, आप खाना बनाते हैं और खेलते है यह, यहाँ अंडा है क्या यह चिकन है क्या मैंने तुम्हारा अंडा ले लिया वाउ, मेरे पास एक आइडिया है मुझे तुरंत एक लब की जर्वत है चलो, अब इसे फुलाए ओ, माफ करना चिकन हम इसे एक कप पर लगाएंगे और फिर एक अंडे को मग में तोड़ते है बढ़िया अब हम सब कुछ निचोड़कर मिलाते है मुझे छेद बनाने के लिए एक सुई चाहिए वाउ एक पैचन बनाते हुए पैन में सब कुछ डालेंगे वाउ, मैंने इसे खुबसूरती से किया है यह असली एग रोल है इसे जल्दी एलेक्स को दिखाने के जर्वत है मुझे कौन सा खीचना चाहिए हाँ, यह बिल्कुल ठीक रहेगा तावर किसी हाल में गिरना नहीं चाहिए ओ, नहीं एलेक्स, यहाँ क्या चल रहा है तुम ठिक तो हो मैं तुमारे एक नया ट्रीट लाई हूँ तुम इसे चखोगे जल्दी इठो, मैं तुमारी मदद करती हूँ यहाँ, यहलो क्या तुम मैं फिर से कुछ पकाया चलो, इसे खा कर देखे अच्छी कुछ गुआ रही है वाव, यह स्वादिष्ट है लाजवाव, क्या तुम भी खाना चाहती हो वाव, स्वादिष्ट रेसिपी को फाइब स्टार वाव, क्या मैंने एक दूलब शुदुर मुर्ग को खोज लिया है वहाँ, वहाँ, बैची है कितनी सुन्दा है तुम बहुत प्यारी हो वाव, इससे जरूर कुछ बहुत स्वादिष्ट बन सकता है चलो इसे खोले वाव, अंदर बड़ा अंडा है कूल, मुझे तुरंट इसे पकाने के जर्वत है मुझे लगता है कि अब वाइलर मेरी मदद करेगा वाव, कितना गर्म है मुझे इसी की जर्वत थी अंडे को पूरा पकाने के लिए हमें बस थोड़ा इंजार करना होगा और अम मैं थोड़ा अराम कर सकती हूँ वाव, क्या ये तियार हो गया तो चलो, एलेक्स के पास चले तुम बहुत सुन्दर हो मैं तुम इस कपसे कहना चाहता था मैं तुम यह क्या कर रहे हो वैं खिश करने जा रहे है अच्छा होगा मुझे किस कर ले ये तुम्हारे ने शर्म नाक है तेकिन मुझे पता है किसे कैसे ठीक किया जाए मैं अपनी नई डिश लाई हूँ येहां दो अंडा बहुत अच्छा है मैं इसे वाफल मेकर में पकाऊँगी चोट लगी लेकिन यह तूट गया मैं इसे वाफल मेकर में डाल देती हूँ और फिर इसे बन कर देती हूँ और थोड़ा इंजार करना होगा सब कस तेयार है अब इसे एक प्लेट पर रखना होगा और इसे अलेक्स को सर्व करती हूँ उसे यह जुरूर पसंद आएगा और आप सबसे अच्छा खिलारी अलेक्स रिंग में जाता है और अपनी टीम के लिए बास्किट बॉल वर्ल्ड कप लेता है हाँ ये आओ चैलेक्स दर्द हो रहा है ओ नहीं क्या मेरे माती पर ब्रूस बन जाएंगे खेट चलो इसे भूल जाओ मैं तुम्हारे लिए एक नया टीट लाई हूँ मुझे बहुत भूफी लग रही है मैं इसे खाता हूँ स्वादिश इसे फाइब स्टार मिलना चाहिए वाव हैलो मचली मैं खुले समुद में तुम्हारे साथ तहना चाहती हूँ लेकिन आभी मैं केबल एक अक्वेरम ही खरीच सकती हूँ और तुम मेरे लिए उपयोगी हो सकते हो क्योंकि तुम साधारन मचली नहीं हो हम तुम्हारा उपयोग अभी खाना पकाने में करेंगे तुम वाइट से योग को पूरी तरह से अलग कर सकती हो अभी अन्डा तूट गया और अब तुम्हारी बारी योग्स और वाइट्स अलग तुम बहुत अच्छी हो तुमने असानी से कर लिया चलो डाल पर वापस जा वाव यह कातिल जिस कहां से आई वाव वो मेरे इंक लेकर आई है कूल मैं वाइट्स को काला कर सकती हूँ बहुत बढ़िया अब पैन में सब कुछ डालना बाती है मेरे पास उल्लू के आकार में एक साचा है जिसके उपर बड़ी आखे है अब मुझे अपना योग चाहिए मैं उन्हें इन आखों में डाल दूँगी सुम्दर अब सब कुछ एक प्लेट पर रख लेंगे और मोल निकाल देंगे वाव, कमरे के चारोर स्केट करना बहुत अच्छा है ओ, नैंसी हाई ओ, नहीं, मैं गिर रहा हूँ मुझे पकड़ो मेरे हाथ, मैं तुभार ले एक नई डिश लेके आई हूँ मैं तुभारी मदद कर सकती हूँ ऐसे गिरने के बाद तुभे कुछ स्वादिश खाने की जर्वत है लो, खाओ वाव, क्या यह फ्राइड एग है इसके आखे बहुत मदेदार है स्वादिश है बहुत अच्छा मैं इसे भी खा कर दिखता हूँ मुझे अपने भाई को सर्प्राइज करने की लेट नई रेसिपी लाने की जर्वत है अंदा आप यहां कहां से आए और रंगीन पेंसिल मेरे पास एक अच्छा इडिया है मुझे कुछ अंडे उबालने की जर्वत है यह तयार है और अब हर अंडे को रंगीन पेंसिल के साथ एक फिल्म में मोडते हैं और फिल इलास्टिक बैंड के साथ सब कुछ टाई करते हैं और आप राबर बैंड से छुटारा पास सकते हैं फिल्म और पेंसिल हटा दे और आम मैं आपको सबसे जिल्चस चीज दिखाऊंगी अब हम अंडे को एक फूल की तरह काटेंगे कितना संदर एलिक्स के यह जुरूर पसंद आएगा वाव मेरा फेवरेट गम वाव यह कितना लंबा है मैं अब तुमें खाने जा रहा हूँ और तुम बहुत स्वादिष्ट हो मैंने कितना बड़ा बबल बनाने का सपना देखा था और ये रहा बड़ा एलिक्स हाई यह बबल कहा से आया मुझे उसे छुटकारा पाना है यह अच्छा है कि मैं अपने साथ एक पेंसिल ले आई थी इसे उड़ा दो एलिक्स तुम कैसे हो मैं ठीक हूँ किवल गम में ढखा हुआ हूँ क्या तो मिले ले कुछ लाई हो मुझे तुमारे नए देश को ट्राइ करने में खुशी होगी वाव ये फूल बहुत अचीब लग रहे है क्या मुझे उन्हें पेंसिल से खाना है ठीक है चलो ट्राइ करता हूँ वाव कितना स्वादिश बाप अच्छा दादी ने आईरन इधरी छोड़ दिया है चीज का मतलब है भैस पर काम करूँगी हमें बस ये देखना है कि ये गर्म हो हाँ बिलकुल सही मुझे खेद है लेकिन मुझे आपके छोटे को लेने की जरुवत है हेलो लिटिल एग प्रीज अब आप अंडा राज के लिए अपना कर्तबे पूरा करेंगे आपको पकाया जाएगा और खाया जाएगा मैंने विशेश रुप से आपको दिल के आखार में बनाया है ताकि सभी जान जाए कि मैं कितनी प्यार से खाना पकाती हूँ अब कि वुशेश बात के लिए थोड़ा नमग डालना बाकी है अब एलेक्स के पास जाने का समय है एलेक्स मैं तवाईल ने स्वादिश खाना लेकर आई हूँ जागो फेट से पोरी रात गेम खेल रहा था अगर एलेक्स खुद से नहीं जाग रहा है तिम्म उसे जगाने के लिए कुछ करूँगी एलेक्स उठो मेरी नई डेश ठंडी हो जाएगी और इसका स्वाद उतना अच्छा नहीं होगा जागो मैं कितनी आराम से सो रहा है मैं इसी बरदास नहीं कर सकती मुझे ऐसा तरीका चाहिए जो किसी को भी जगा दे हाँ बिल्कुल हाथ उंगलिया मैं उसे थोड़ा गुद गुदी कर सकती हूँ जागो यह काम किया नैंसी फिर कभी असा मत करना मैं अभी ट्राइ करता हूँ यह स्वादिश लग रहा है अधबूर, बहुत अच्छा धन्यवाद, अब मैं सो सकता हूँ तुमें पता है, मैं तुमें भी हरा सकती हूँ ओ नहीं आ, मैं गिर रहा हूँ, नैंसी, मुझी पकड़ो ओ, सॉरी, तुम्हें पकड़ने का समय नहीं था चोट लग गई, नैंसी मेरे पीट में बहुत दर्ध हो रहा है मेरे कुर्सी भी तूट गई, अब मैं किस पर बैट कर गेम खेलूँगा मेरे पास एक अच्छा आइडिया है, मैं तुम्हें लेक नई कुर्सी बनाओगी, चिंता मत करो मैंने आज एक दर्धन से अधिक अहंडे का इस्तेमाल किया है एक फोल्डर जरूर डश्विन में होगा, चलो से खोजे इधर, कच्रा, कच्रा, यह भी नहीं ओ, यह वहाँ है, हाँ, एलिक्स की नई कुर्सी के लिए मुझे ना केवल कुछ दर्धन अंडे के पैक की जर्वत होगी बिल्कि अलग-अलग रंगों के साथ पानी भी चाहिए होगा इसमें मैं सभी स्टैंड को रंगीन कर सकते हूँ अलग-अलग रंग में इसे रंगोंगी ताकि कुर्सी सुन्दर, चमकदार और रंगीन हो जाए वाँ, यह कितना अच्छा लग रहा है बिल्कुल सही और आम मुझे उपर बहुत सारे रंगीन पॉम-पॉम लगाने की जर्वत है ताकि अलग्स कुर्सी पर आराम से बैट सके वाँ, बहुत सुन्दर बिल्कुल सही अलग्स को इसे तुरंट दिखाना होगा यह कितना भारी है इसके गिर्णे से पहले जल्दी से इसे ली जाना होगा हाई, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हू यह तुम्हारी नई कुर्सी है नई कुर्सी? तुम्हें मेरी लिए कुर्सी बनाई? वाँ, यह कितना नरम और रंगीन है मुझे सच में यह पसंद आया मुझे इसके जाच करनी चाहिए वाँ, हम सच में इसमें बैट सकते हैं कितना अच्छा, धन्यवान नैंसी चलो, फिर से गेम खिलते हैं चलते हैं ये, वाँ, कितना कोक है चेर्स बहर शेट लगा लो, मैं एक गूट में पूरी बोतल पी सकता हूँ हाँ, मैं भी वह कर सकती हूँ और अब हम कैंडी भर सकते हैं बस ये गिरे न, हाँ हमें इसे दूसरी पोतल में बें डालने के लिए पानी की जर्वत होगी इसे मैंने अच्छी तरशित होया है और मैंने उनो काड़ लिया है ताकि पानी न गिरे क्या तुम तयार हो, फिर मैं इसे बलट देती हूँ हुरे, चलो खीषते है वाँ, ये काम कर गया देखो ये कितना सुन्दर है वाँ, सही कह रहे हो, ये मस है हमने अच्छा किया मैं यह पहले ही देख चुका हूँ यह भी वाँ, ये लाइफ है, जाज के लाइक है मैं यहाँ हरा लगाऊंगी और यह एकदम सही होगा वाँ, तुम मास्टर हो धन्यवाद, देखो मुझी क्या मिला है तुम क्या सोचती हो ये अच्छा है, एक सेकेड सभी राणी कर्था कर लिया चलो चलते है अरे, मेरे लिए रुको और मुझी दूद पिये बहुत समय हो गया है तुम्हारी मूचे मन गई है चलो, दूद डालने का समय है बस एक सेकेड अब क्या होगा? मुझे किस पेंट से शुरू करना चाहिए? चलो, बैंग मिलेती हूँ ओ, यह खुल क्यों नी राह है? पेंट सुक गया है क्या? लाओ मैं तुम्हारी मदद करता हूँ चलो, देखते हैं मैंने आज पूश अफ्स करके अपने हाथों को मदवित बनाया है आरी से कैसा रहेगा? उफ, चलो, खुलो आ, यह काम किया यहलो, हुरे सभी रंग, प्लेट पर है अपके बल इसमें डालना है देचरेंट हाँ, इसे एक कॉटल स्वैपल गिरा कर दूर में डालना होगा कूल, वाओ, देखो सूपर, हमने कर लिया हाँ, हाँ, हाइफाइब मेरे बॉइफ्रेंट ने फूल भेजा है कितना प्यारा हेलो, क्या तुमने बहुत देखा कहा ओ, फूलो के साथ एक लाइफ है आई दिया अच्छा है ओ, वाओ वाओ, क्या खुश्बू है आरे भाई, खाना बन करो चलो, जूस बनाते है ठीक है, मैं गाजर से शुरू करूँगा एक सेकेंड, और यह हो गया फिर मैं सैलरी डालूँगा बहुत हरा क्या तुम टमाटर के बारे में भूल गया लाल रंग कोई बुरा नहीं होगा और मैं पीला केला लोंगी हाँ, यह कितना अच्छा है अगर सब तयार है तो आगे बढ़े इस बिच हम खेन सकते हैं मैं जीत गई आर्म रेस्लिंग कैसा रहेगा मैं फिर से जीती ओ, भाई, जागो देखो हमारा लाइफ एक काम कर रहा है वाउ ओ, वाउ, फोल कितने रंगील हो गया है यह तो बहुत अच्छा है ला, ला, ला यह ब्लागर्स भी न यह फनी होता है जब वो खुद को एक स्टार समझती है क्या तुम्हें एक नया लाइफ एक देखना चाहती हो हम एक बोतल में जेली बनाएंगे खुल है ना मुझे यह पसंद है चलो करते है मेरे गले में खराश है मुझे इसे कोक के साथ ठिक करना होगा वाव, कितना स्वादिस है और मुझे कुछ कैंडी मिली एक पैक काफी नहीं होगा मैं एक बार में सब खोल देता हूँ जितना ज़्यादा, उतना अच्छा वाव, चलो उन्हें रंगों से छाटे और वाव देखो कितना अच्छा लग रहा है मैं रेनवो के सभी रंगों को शामिल करूँगा ताकि वे खूब सूटी से जिन मिलाए वाव, अब इसमें कौन सिरप डालेंगे चलो भाई वाव, बढ़िया, अब बोतल को फ्रीज में रखना होगा और इसके जमनी तक इंजार करना होगा ओ, मुझसे बहुत इंजार नहीं हो रहा है क्या तुम्हारे मुवे भी पानी आ रहा है वाव, कूल, हमने किया यह कमाल का है मुझे भी चाहिए क्या मैं अहाँ, बेशक सूपर कितने सुन्दर कैंडी है यह बहुत स्वाधिस्ट है वाव, कूल, लाइफ है धन्यवाद भाई मुझे बीमार होना बिल्कुल पसंद नहीं है यह भयानक है तुम्हारी तगित कैसी है मुझे यकिन है यह तुम्हें खुश करेगा यह एक लाइफ हैक है कैसे एक लावा लम बना सकते है तुम्हें इसे बनाना भी चाहती थी एक सेकेंड रुको, यहाँ यह एस्परिन लेलो घंगवाद अब मैं इसे जल्दी से बनाऊँगा और अपनी बहन को सर्प्राइस करूँगा सबसे पहले क्या करना है हाँ, पानी डालना है फिर पेंच ओ, लाल उसका फेवरिट रंग है अब हमें सब कुछ अच्छी तरह से मिलाना है हाँ, ऐसे तैयार लगता है यहाँ तेल की जर्वत है क्या यह नारियल तेल है? चलेगा मुझे लगता है इतना काफी होगा और एस्प्रीम ये यह मेगा सुन्दर है मेरी बहन जरूर बहुत कुछ हो जाएगी जागो सिस देखो मैं तुमारे लिए क्या लाया हूँ तहाँ, वाँ लावालाम बन गया यह मस्त है, धन्यवाद तुम जीनियस हो मैं इसे अपनी जगह पर रखूँगी मैं ठक गया हूँ या क्या कितने जोर से चोट लगी यालो मैं इसे बाद में देखूँगा मैंने मुझे बहन को खुजना है मैं मुश्किल से बच पाया माफ करना मैं गल्पी से इसे भून जाओ बेतर होगा तुम इसे देखो यह जाज करने लायक है मेरे पास कुछ बैलून्स बचे है चलो कीचन में चलते है वाव इस एक्सपरिमेंट के लिए हमें सोडा और सिर्का की जर्वत होगी और एक फानल भी अब मुझे एक बैलून दो अच्छे ठीक है लो अब हम इसे पनल पर कसकर लगाते है और इसे सोडा से भरते है सूपर अब हम सिर्का पर ये गुबारा डालेंगे और तुम तयार हो पहले से कहीं जादा तो फिर शुरू करते है वाउ देखो ये फूल रहा है वाउ ये अद्वध है हॉगवर्स के जादू की तरह ये फटेगा तो नहीं ओ कुछ दिल्चास मुझे एक नया रेंबो लाइफ हैक मिला है इसे तुरन बीटनी को दिखाना होगा नहीं देखो मैं शैप हो तुरन बीटने वाले थे चोड़ तो नहीं लगी सब ठीक है देखो मुझे क्या मिला है क्या कहती हो ठीक है चलो इसे देखे मुझे स्केट दो नहीं ये मेरा फेवरिट स्केट है इसे अच्छे तरीके से दे दो किसी हाल में नहीं रुको मेरे पास एक आइडिया है पापा का लैप्टॉप कैसे रहेगा मुझे उसके लिए खेद नहीं है अच्छा ठीक है चलो मैं पेंट स्प्रे करने जा रही हूँ कितना सुन्दर तुम्हें पसंद आया और आप क्रीम मैं सूरज बनाऊंगी अब इस पर काला रंग लगाना है और फिर पानी से धो देना है वाव बहुत सुन्दर कुम्होन तुम्हें लैप्टॉप को कितनी खुबसूर्ती से सुजाया है पापा खुश हो जाएंगे शाबास बहन क्या यह कैट फूड है यहलो दोस्ट खाओ वाव बहुत बढ़िया व्रिटनी तुम्हें विश्वास नहीं हुआ कि मुझे क्या मिला है वहाँ क्या है वाव मुझे भी यह चाहिए चलो इसे करे मैं कुछ कैंडी डालने जा रही हूँ वह प्लेप पर तिप्ले अच्छे से कूर्द रहे है तुम इसे फैलाओ और मैं पानी लेता हूँ अरे इसे लाइफ है के लिए भचाओ खै ठीक है वाव यह नहीं हो सकता वाव तुम आदबो तुम्हें स्ट्रॉच आईए बड़ी आइडिया यह मस्त है देखो यह मज़ेदार है तुम्हें खुद को देखना चाहिए बिल्ली की हाको को देखो उसने भी स्कीटल्स पी लिया कितना दुरावना अरे पॉपकर कहा है क्या यह खत्म हो गया है ओ नहीं केवल दाने बचे है यह अच्छा नहीं है एक मिनट रुको मुझे याद आया कल मैंने एक फूल लाइफ हैक देखा था तुम्हें क्या लगता है मुझे इसे देखने दो वाउ यह अच्छे समय पर याद आ गया चलो कुछ और पॉपकर्ण बनाते है हमारे पास एक फ्राइंग पैल है दाने भरे बस कुज़े और तयार क्या हम स्पिसल्स भी मिलाएंगे शायद यह सच्छो के कैंडी पॉपकर्ण को रण सकती है काश यह काम कर जाए मुझे बहुत भूख लगी है तुम्हें यह देखा? हाँ यह काम कर रहा है वह पॉपकर्ण ओर रहा है हाँ बस अरे इस कुछ करो ढ़कर्ण कहा है लगता है अब सब ठीक है देखो वाव यह मस्त है वह बुकर कहीं के क्यों मैं पेटी ओ यह अच्छा था हमने अच्छा किया तुम मुझे कैसे छोड़ सकते हो और तुम चालने के साथ कैसे ठेलने जा सकती हो और मेरे साथ नहीं और यह क्या है वाव सेब का पेड कितना अच्छा इस पर सेब है मुझे कितनी भूख लगी है मैं वास्ता में एक दो सेब खाना चाहती हूँ वाव यह कितना स्वादिस्ट है बहुत अच्छा मुझे इससे फ्रेंच फ्राइज बनाने की जर्मत है लेकिन सही सेब तो बहुत उपर है मैं वहाँ कैसे पहुचूंगी मेरे पास एक आइडिया है मैं पेड को थोड़ा हिला सकती हूँ और सेब मेरी टेबल पर गिर जाएगा इसके लिए मुझे बस हेलमेट पहनना है क्योंकि उपर से कुछ भी गिर सकता है देखो, मैंने तुमसे कहा था यहाँ सेब है वाव, यहाँ क्या है वाव, कूल यह एक रसोई गैजट है जो मुझे फ्रेंच प्राइज के आकार में सेब का टुकरा काचने में मदद करेंगे अब इसे शुरू करते है वाव, यह काम कर रहा है कितना अच्छा और बहुत स्वादिश और यह सब कुछ एक सेब के पैकेट में रखना बाकी है और इसे अपने भाई अलेक्स को परोश सकते है चलो, जल्दी से उसके पास चले ओम, मैं ध्यान कर रहा हूँ, बृट्नी ओम, रास्ते में बताओ ओ लहीं, बृट्नी तुमने मेरे ध्यान को क्यो डिस्टरब किया मैंने लगभग जेन को फगड़ लिया क्योंकि मैं तुमाइल ने कुछ सेब फ्राई लाई हूँ यह सामानी फ्रेंच ट्राइस की तरह ही है लेकिन सेब से बना हुआ जल्दी से ट्राई करो, पसंद आया? मैंने बहुत कुशिश की निवटेला बहुत स्वादिस है और यह क्या है? और वह कहां जा रहा है? वाव, यहाँ पूरी कंस्ट्रक्शन साइट है यह सभी छोटे लोग अब इश्वस्ती रूप से कुछ अच्छा बना रहे है अले, तुमीहा क्रेन पर क्या उठा रहे हो? वाव, यह खिलोना लॉग है यह मुझे खाना बनाने में मदद कर सकता है और मेरे पास एक शानदार आइडिया है यह लोग मुझे फ्रेंच फ्राइस की याद दिलाते है लेकिन आम तोर पर नहीं, बल्कि चौकलिक वाले मैं खुद को छोटी लोग के रूप में फॉयल मोल्ड बनाऊंगी फिर मैं अपना फेवरेट न्यूटिला अंदर डालूँगी कमेंट्स भी लिखे क्या आपको न्यूटिला पसंद है एलेक्स और मैं उसे बहुत पसंद करते है और अब इसे फ्रेंच में डालना होगा और इसे जमने के लिए फ्रेज में रखना होगा और अब मुझे क्या करना चाहिए ठीक है, मैं सोशल मीडिया के लिए कुछ नई फोटो लेना चाहती हूँ तैयार, है काफी समय बीच चुका है यह चॉकलेट फ्राइस को बहार निकालने का समय है वाव, यह बहाद अच्छा निकला हमें इसे तुरण टेस्ट करना होगा हाँ, सब अच्छे से जम गया है हम इसे निकालते हैं और इसे, एलिक्स के पास ने जाते है वाव एलिक्स, मैं तुरण ले चॉकलेट फ्राइल आई हूँ एलिक्स कहां है? अचीब, मैं कमरे में उसका इंजार करूँगी वो कहां चा सकता है? ठीक है, अब बहुत समय से नहीं और मैं और टॉलरेट नहीं कर सकती वाव, कितना स्वादिश्ट है बिट्नी को थोड़ा डराने का सही समय है ओ आ, बैड मॉंस्टर उसने मेरे पैर पकड़ लिया ममी मैं मॉंस्टर नहीं हूँ ओ, क्या विट्नी से लाई थी? वाव, चाकलेट चिप्स कूल, हम इसे जल्दी आजमाना चाहिए ये बहुत स्वादिश्ट है फाइप स्टार अब हमें इन प्रिंगल्स को हिट करना होगा मैं इस बॉल को फेक रही हूँ हुले, स्ट्राइप वाव, उनके अंदर कुछ और था लेकिन अभी एक चिप्स क्रम में बदल गया है मुझे इसे आजमाना चाहिए वाव, ये स्वादिश्ट है काश मैं चिप्स से फ्रेंच फ्राइज बना पाती वाव, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है मैं चिप्स के टुकडो को असली फ्रेंच फ्राइज बें बदल सकती हूँ मुझे बस एक अंडे को जार में तोडने और अच्छी तरह से हिलाने की जर्वत है यह आविश्वस्ते रूप से स्वादिष्ट होगा अच्छी तरह से मिलाया और इसे माइक्रोवेम में डाला तयार होने तक पकारते हैं बिल्कुल सही यह कितना गर्म है अब सब कुछ मिश्चित रूप से तयार है इसे बाहर निकालना होगा यह कितना अच्छा बना अब केवल सही स्टिक्स में काटने की जर्वत है मेरे पास इसके लिए अच्छा ग्याजट है बस इसे जोर से दवाना है और सब कुछ सही टुक्रों में कट जाता है शानदार बस इसे पैकेट में डालते हैं और चकने के लिए एलिक्स तो भी आजा सकता है यहां सबसे मुखे बाद बैलन्स बना कर रखना है मैं जरूर सफल होँगा ओ ओ मैं लगबग गिर गया लेकिन मैं अभी ठीक हूँ मुझे सही बैलन्स बिला है ओ हाई बिटनी क्या तुमने मेरे लिए कुछ लाया है बढ़ियां मुझे बहुत भूख लगी है फ्रेंच फ्राइस लेकिन किस से बना हुआ ठीक है चलो यह ट्राइ करता हूँ वाव चिपस से बने फ्रेंच फ्राइस बहुत ओ नहीं मैं गिरा हो मैंने एक बहुत अच्छा स्कूल प्रोजेक्ट बनाया है बॉल के लो हमें यह जाचना होगा कि यह काम करता है यानि वाव यह सच भी काम करता है कितना अच्छा तीचर निश्चित रूप से मुझे ए देगी मुझे कुछ खाना भी बनाना होगा क्या जॉला मुखी केवल इस तरह फूटेगा अला तीचर अभी भी गर में मैं इस पर अपने फेवरिट खटे कैंडी को पिगला सकती हूँ अलेक्स ने लिश्चित रूप से अभी तक खटा कारमेल फ्राइज नहीं खाया होगा वाव वे कितनी जल्दी पिगल गये हैं अब मोल्ड में सब कुछ डालते हैं और अब हम इसे बाहर निकालते हैं और देखो बहुत बढ़िया हमने अपने मज़िदार कारमेल फ्राइज को एक पैकेट में रखा और फिर इसे जल्दी से अलेक्स की ओर ली जाते है मशीन को सावधानी पुरुक स्टार्ट करना जरूरी है ताकि ये सबी लूप से क्रॉस कर सेके वाव कितना अच्छा मैं ठीक हो मैंने तुम्हेंने एक नया फ्रेंच फ्राइज बनाया है इसे ट्राइज करो वाव यह बहुत अच्छा लग रहा है चलो इसे चकता हूँ बहुत हाड है क्यों? वाव तो इसे चाटना होगा वाव मैंने निश्य तुम्हें तक कारामेन फ्राइज नहीं खाया है मुझे यह बहुत पसंद आया मैं इसे पूरा खाने के लिए तयार हूँ खूल रेसेपी वाव यह अच्छा है यह अनिश्य तुम्हें से डो को छोटे टुकर में काटने में मेरी मदद करेगा मुझे लगता है एक बड़ा सा फ्रेंच फ्राइज बन जाएगा सब कुछ कट गया है मदद के लिए धनिवाद बाई और अब हम सब कुछ एक बेकिंग शीट पर डालते है और इसे आवन में सेखने के लिए भेजते है जल्दी मिलते हैं फ्राइज काफी समय हो गया आभी अनिशी तुम्हें से त्यार हो गया होगा वाव सब कुछ त्यार है कितना अच्छा हमें जल से जल एक पैकेट में सब कुछ डालना होगा और इसे एलेक्स को सर्थ करेंगे वाव यह असले फ्रेंच फ्राइज की तरह दिख रहा है वाव यह कुदने के लिए बहुत अच्छा है आँ मेरा बैलेस भिगड़ गया एलेक्स, एलेक्स, क्या तुम ठीक हो मुझे पता है, यह तुम्हारी मदद करेगा मेरी नई फ्रेंच फ्राइज, जल्दी ट्राइज करो बेशक, चलो वाव, यह नए तरह का लग रहा है मैं कहता हूँ वाव, यह अच्छा है, मुझे और दो मैं निश्च फ्राइज को पांच में से पांच दूँगा फ्रेंच फ्राइज की धेर से मुझे क्या बनाना चाहिए ओ हाँ, मुझे पता है, सबसे पहले मुझे एक बड़े कंटेनर की जर्वत होगी जहां मुझे केथली से पानी डालना होगा यह मुश्किल हो सकता है लेकिन इसे कर सकते है अब हमें फ्राइज के लिए सभी पैकेट्जों को चम के लिए रंगों में रंगने के लिए कुछ रंगीन पानी डालना होगा यह बहुत खुशरत लगेगा कई यार अब महत्पुल यह है कि यह गिरना नहीं चाहिए अब में सभी पैकेट्ज को डाल दिया अब हम अपने वर्किंग प्लेस को इससे सजा सकते है इसे अलेक्स के पास ले जाने की जरुवत है क्योंकि उसका टेबल हमेशा खराब ही रहता है ओ नहीं, बिटनी, मैं पकड़ता हूँ तुम इतने सारे खाली फ्रेंस फ्रैस पैकेट्स क्यों लाई हो क्या तुम इसे मेरे बोर्ट पर से जाना चाहती हो ना, मैं तुभारी मदद करता हूँ चलो इस बोर्ट को साफ करे ये पैकेट्स उस पर बहुत अच्छे लगेंगे अब सब कुछ तयार है और अब तुम्हारा टेबल हमेशा सिस्टेमेटिक रहेगा तुम्हें बस इन सभी पैकेट्स में अपनी पेंसेल, मारकर और दूसरी चीजों को डाल कर रखना होगा कम जगह में अच्छी तरह से रखना इतना असान और सरल है वाव धन्यवाद